हेलो दोस्तों, जीरो लैप में आपका एक पार फिर से स्वागत है, जैसा कि आप यहाँ पे देख पारें, यह LED टूब लाइट का PF ड्रॉपर वाला ड्राइवर है, जिसको आप 18 या 20 वाट की LED टूब लाइट में इस्तमाल कर सकते हैं, अगर आपके LED टूब लाइट का ड्र प्रियर कर सकते हैं, यह ड्रॉपर ड्राइवर जो है, प्रॉपर ली उतना ही करेंट आउटपुट करता है, साथ ही सेम वोल्टेज भी आउटपुट करता है, जितना आपके LED टूब लाइट का जो ओरिजिनल ड्राइवर था, वो आउटपुट करता है, यहाँ पे मैं इस वीडियो में आपको इसका आउटपुट बोल्टेज और करेंट का कंपेरजन जो है, जो LED टूब लाइट में इस तरह के ड्राइवर आते हैं, उसके साथ मैं करके दिखाँगा, यहाँ पे दोनों ड्राइवर का आउटपुट बोल्टेज और आउटपुट करेंट जो है, उसको हम कंपेरजन करेंगे कि क्या वो दोनों सेम है, अगर वो दोनों सेम होंगे आउटपुट बोल्टेज और आउटपुट करेंट तो हमारा यह ड्राइवर वाला ड्राइवर यह प्रॉपरली वर करेगा, तो यहाँ पे इसको बनाने का पूरा प्रॉसेज मैं इस तुलना करेंगे, यानि कंपेरजन करेंगे कि क्या सेम है, और उसके बाद हम इस ड्राइवर को बनाना सीखेंगे, तो चलिए वीडियो सुरू करते हैं, तो यहाँ पे पहले जो LED टूबलाइट में ड्राइवर लगा था, उसको हम टेस्ट करेंगे, चुकि यह सही है, तो ह हम इसको टेस्ट करते हैं, तो टेस्टिंग के लिए हमें क्या करना पड़ेगा, जो LED टूबलाइट की स्ट्रिप है, इस स्ट्रिप में हम इसके कनेक्शन जो है वो करेंगे, यहाँ पे आप देख पाएंगे, पॉजिटिव वाले वायर को हम अपनी स्ट्रिप के साथ करने जैसा कि आप देख पाएं, मल्टी मीटर की दोनों प्रोब्स जो है, इन पे एलिगेटर क्लिप लगी हुई है, और मैं जो यह वायर है, निगेटिव वाला, इसके साथ इसको कनेक्ट कर देता हूँ, साथ ही ड्राइवर का निगेटिव जो है, इस मल्टी मीटर की प्रोब सेटिंग में लगा देता हूँ, यह जो मल्टी मीटर है, यह 600 मिली एम तक करेंट जो है, वो इससे आप टेस्ट कर सकते हैं, तो इस मल्टी मीटर को हम इसके मिली एम सेटिंग वाले पॉइंट पर लगा चुके हैं, और साथ ही अब मैं ड्राइवर जो है, हमारा इसमें सप जो है, और चलिए, अब ड्राइवर का जो आउटपुट करेंट है, उसको हम टेस्ट करते हैं, तो यहाँ पे आप देख पाएंगे, 211 मिली एमपीर करेंट जो है, वो हमारा ड्राइवर जो है, आउटपुट कर रहा है, तो यहाँ पे हमने करेंट जो है, वो तो देख लि हमने यहां पर बनाया था वो series हमें हटा के और multimeter की दोनों प्रोप्स जो है वो parallel में जोडनी पड़ेंगे driver के output के parallel में तो यहां पर इस तरीके से मैं इसको जोड रहा हूँ जैसा कि आप देख पा रहा है इसको हम इस तरीके से parallel में जोड लेते हैं जैसा कि आप देख पा रहे हैं यहां पर इस तरीके से मैं इसको parallel में जोड लिया है और अब हम इसका output voltage है उसको test करेंगे अब मैं multimeter की backlight जो है उसको on कर लेता हूँ जैसा कि आप यहां पर देख पा रहे हैं light मैंने on कर ली है और मैं जो driver है हमारा driver में AC mains की supply देता हूँ यहां पर आप देख पाएंगे कि output voltage जो है वो 76 volt यहां पर हमारा driver output कर रहा है तो यहां पर इस तरीके से हमने देखा कि हमारा जो LED tube light के 7 का driver था वो कितने milliamp current और कितने volt output कर रहा है यहां पर voltage जो है 76 volt और output current जो है 211 milliampire कर रहा है अब इसके बाद आब हम क्या करेंगे अब हम अपना जो हमने PF dropper वाले driver बनाया है इसके output voltage और output current जो है वो test करेंगे तो चलिए इसको भी हम लोग test कर लेते हैं तो इसके लिए हमें LED strip से यह जो हमारा यह वाले driver था इसके connection हटाने पड़ेंगे और इस PF dropper वाले driver को हम connect करेंगे यहां पर आप देख पारें PF dropper वाले driver का positive जो है यह हमें अपनी LED strip के साथ जोड़ना है जैसा कि आप यहां पर देख पारें तो मैं इसको connect कर देता हूँ इस तरीके से और इसके बाद हम इसको test करते हैं यहां पर आप देख पाएंगे मैंने इसको connect कर दिया है और साथ ही मैं इसको इस तरीके से घुमा दूँगा जिसके light camera पर ना पड़े और हमारा जो multimeter है multimeter को हम अपने driver के साथ connect करेंगे और इसका milliamp setting में मैं multimeter लगा लेता हूँ जैसा कि आप देख पारें यहां पर मैं backlight जो है इसको on कर देता हूँ और यह जो multimeter की probes है हमारी यह हमारे PF dropper वाले driver के series में लगी हुई है तो चलिए इस पर हम supply जो है वो देते हैं यहां पर PF dropper वाले driver के साथ मैं जो AC mains है इसकी supply दे रहा हूँ यहां पर आप देख पाएंगे कि output current कितना है आप यहां पर देख पारें हमारा जो PF dropper वाला driver है वो 214 milliamp current जो है वो हमारे LED strip को provide कर रहा है तो यहां पर बिलकुल सही current है वो 211 कर रहा था यह 214 या 15 के करीब output current जो है वो provide कर रहा है 215 milliamp तो चलिए अब हमने इसके जो milliamp है वो तो देख लिए अब हम output voltage भी देख लेते ह positive negative जो driver का output है उसमें जोड़ना पड़ेगा तो यहां पर मैं इस तरीके से इसको जोड़ लेता हूँ जैसा कि आप देख पारें यहां पर और अब हम इसका output voltage है वो test करेंगे तो इसको हम voltage section वाले में लगा लेते हैं multimeter को और इसकी backlight जो है उसको on कर देते हैं यहां पर देखा कि दोनों driver के जो current और voltage है वो same है तो यहां पे PF dropper वाला driver जो है यह हमारे perfectly काम कर रहा है तो चलिए अब इस dropper driver को किस तरीके से बनाना है उसका process समझते हैं तो यहां पे 18 या 20 watt के LED tube light के dropper driver को बनाने के लिए कौन-कौन से और किस-किस value के component चाहिए सबसे पहले हम य दATTte तो यहां पर देखा है यह एक candy resistance है जिसकी वैलु जो है वो 2.2 ओम वन वर सै यहां पर देखा है ये यहां पर्वाट और 2.2 ओम की fusible resistance है आप इसकि जगर पर 3.3 ऑम की fusible resistance भी 1W में ले सकते हैं इसके बाद आप यहाँ पे देख पारें यह जो part है यह MOV है और यह 10D511K का MOV है तो इस तरह का आपको MOV लेना है इसके बाद next component आप यहाँ पे देख पारें कि यह एक PF है और इसकी value जो है वो 225J450V यानि 2.2μF और 450V का यह PF है आप 225J450V की जगह 225K450V का PF भी ले सकते हैं तो यहाँ पे PF हो गया इसके बाद आप इस तरह की quarter watt की resistance जो है यह लेंगे यह 1M की है तो यहाँ पे इस तरह की एक resistance चाहिए इसके बाद 1N4007 के 4 diode लेके आप इस तरह का bridge जो है वो bridge बनाएंगे यहाँ पे आप देख पा रहे हैं यह दोनो painted side जो है यह bridge की positive output की है और यह दोनो black side जो है यह negative output की है और यह side और यह side इसमें आप देखेंगे कि painted और black दोनो है इसमें भी painted और black दोनो है तो यह दोनो जो side है यह AC input की side है तो इस तरह से आपको bridge rectifier बना लेना है 1N4007 diode लेके इसके बाद आप यहाँ पर देख पाएंगे इस तरह की fusible resistance आपको चाहिए यह है 68 ohm 1 watt की तो इस तरह की 3 fusible resistance जो है यह आपस में आपको parallel जोड लेनी है तो इस तरह के से आप जो यह fusible resistance है यह लेंगे ज़रूरत पड़ेगी इसके बाद next component आप यहाँ पर देख पाएंगे कि यह जो component है यह एक resistance है और इसकी जो value है वो 220 kilo ohm और यह भी quarter watt की resistance है तो इस तरह की आप quarter watt की 220 kilo ohm की resistance लेंगे तो यहाँ पर इतने component आपने ले लिए चलिए आप इनको आपस में जोडते हैं तो LED tube light 18 या 20 watt के PF dropper driver को बनाने के लिए हमें क्या करना पड़ता है सबसे पहले दोनों हम PF जो हैं इनको जोडते हैं तो यहाँ पे PF को हम इस तरीके से parallel जोड़ेंगे दोनों PF जो हैं ऐसे आप मान सकते हैं यहाँ पे इन दोनों लेक्स को जोड़ना है और यहाँ पे इन दोनों लेक्स को जोड़ना है लेकिन हम क्या करेंगे ऐसे नहीं जोड़ेंगे हम इसको इस तरीके से जोड़ेंगे यहाँ पे इन दोनों लेक्स को जोड़ देंगे जोड दिया है अब दूसरी लेक को जोडने के लिए हम क्या करेंगे एक वायर का इस्तमाल करेंगे हमने एक वायर लिया है और वायर को हम क्या करेंगे इस तरीके से इस वाली लेक के साथ पहले जोड़ेंगे फिर दूसरी वाली लेक के साथ जोड़ेंगे किस तरीके से जोड वहां पर आप समझ सकते हैं तो इस तरीके से हमने दोनों पीफ जो है यह आपस में पैलर में जोड़ लिए हैं अब हम क्या करेंगे कि पीफ जो है पीफ के साथ में एक वन मेगा ओम की रेजिस्टेंस जो है वो भी पैलर में जोड़ेंगे यह दोनों पीफ पैलर में जोड़ रेजिस्टेंस को इस PF के पैरलर में ही जोड़ रहा हूँ जिससे कि हमें अगर हम ये LED टूबलाइट में सप्लाई से हटा दें और जो LED टूबलाइट के AC इंपुट के वायर से उनको अगर टेच करेंगे और ये रेजिस्टेंस नहीं लगाई होगी तो हमें सौक लग सकता है इसलिए ये डिस्चार्ज रिस्टेंस है इन PF को डिस्चारज करने के लिए तो ये बहुत ही ज़रूरी है अब next step में हम क्या करेंगे कि जो bridge rectifier है मारा इस bridge rectifier के AC input के point जो हैं किसी एक point के साथ में हम PF का एक point जोड़ेंगे तो इस side वाले point के साथ में हम PF का ये वाला point जोड जैसा कि आप देख पारें, इस तरीके से हम इस bridge rectifier के इस point को हम इस तरीके से mold कर लेते हैं और यहाँ पे इस तरीके से हम इसको जोड़ देते हैं, जैसा कि आप देख पारें, इस तरीके से आपको जोड़ना है, यह dropper driver जो है लंबा थोड़ा सा बनेगा, जिससे कि हमारा आस जो bridge है इसको और इसकी जी जो AC input का दूसरा leg है इस leg को भी हम इस तरीके से कुछ fold कर लेते हैं जिससे कि बिलकुल ये adjustment हो जाए सही से अब हम क्या करेंगे AC input का जो दूसरा point है इसके साथ में fusible resistance जो हमारी थी ये fusible resistance 2.2 ohm 1 watt की इसकी एक leg जोड़ेंगे तो जैसा कि आप देख पारें इस तरीके से मैं इसको रख लेता हूँ और इसको इस तरीके से जोड़ देता हूँ ये सारे parts जो है मैंने जो आपको dropper driver पहले वीडियो में दिखा था उसको disassemble किया है इसके बाद फिर से assemble मैं कर रहा हूँ तो यहाँ पे किसी तरह का कोई confusion नह जोड़ा है इसके साथ में और यहाँ पे यह जो दूसरा point है जो दोनों का common ये वाला point है इस point के साथ में MOV का connection करेंगे तो यहाँ पे इस तरीके से मैं इसको connect कर देता हूँ जैसा कि आप देख पा रहे है एक leg हम fusible resistance के साथ में जोड़ेंगे जो हमारा bridge के साथ में तो यहाँ पे इस तरीके से अब हमारा circuit जो है इतना complete हो गया है अब next step में हम क्या करेंगे जो हमारी resistance थी तीन resistance जो हमने parallel में जोड़ी थी एक resistance की value 68 ohm 1 watt है तो इस तरीके से तीन resistance हमने parallel में जोड़ ली थी इनको अब हम bridge rectifier का ये positive point है bridge rectifier का DC output का positive point और ये negative point तो हम positive point के ये positive point के साथ में ये जो तीन resistance parallel में थी इनको जोड़ लिया है अब हम क्या करेंगे जो हमारा electrolyte capacitor है इस capacitor को हम bridge rectifier के एक negative point बसता है और दूसरा ये positive point के साथ ये हमारी resistance जोड़ी है इसके साथ में electrolyte capacitor जो है इसको जोड़ते है तो यहाँ पे किस तरीके से जोड़ना है आप देख लेंगे यहाँ पे electrolyte capacitor में polarity होती है polarity का आपको भी इस ध्यान देना है तो negative जो है ये negative है तो negative को negative side में इस तरीके से रखेंगे और positive को positive side में तो इस तरीके से हमें ये capacitor जो है इस capacitor को जोड़ना है आप यहाँ पे देख पा रहे है इस तरीके से मैं इसको रख लेता ह है अब next step में आपको क्या करना है next step में आपको यह की यह resistance बसती है जो की 220 किलो ओम की है यह हमारी इस output वाले electrolyte capacitor की discharge resistance है यह भी लगानी जरूरी है नहीं तो आपके LED tubular जब आप लगाउट करेंगे तो वो कुछ देर तक चलती रहेगी तो यहाँ पे इस तरीके से जो capacitor के positive negative है इन ही के साथ में हम यह resistance जो है इस resistance को जोड़ेंगे जैसा कि आप देख पारें तो इसको भी हम जोड लेते हैं यहाँ पे आप देख पारेंगे इस तरीके से मैंने एक leg इस resistance की जोड़ दी है दूसरी leg भी हम electrolyte capacitor की दूसरी leg के साथ जोड़ देते हैं जैसा कि आप देख पारें तो इस तरीके से हमारा wire है दूसरे wire का connection हम कहां पे करेंगे जहां पे हमारा MOB का दूसरा leg लगा है इस center tapped point के साथ में वैसे center tapped नहीं कहना चाहिए पैलर में है चुकि दोनों जो capacitor है PF capacitor यह आपस में parallel में है तो center tapped नहीं कहना चाहिए लेकिन इस तरीके से अब हम क्या करते है कि हमने जो AC input के wires है उनको connect कर दिया है अब DC output के wires जो है वो भी हमें connect करने है तो इस तरीके से हमने दो अलग-अलग के wire लिए है positive capacitor का यह है और negative यह है तो negative के साथ में blue wire और positive के सा उसको connect कर दिया है negative wire जो है हम negative capacitor के negative terminal के साथ connect करेंगे यहाँ पे आप देख पारें इस तरीके से और इसके भी connection जो है वो कर देते हैं यहाँ पे मैंने इसकी solding कर दी है तो यह जो dropper driver है इस dropper driver के output के जो wires है वो हमारे यह हो गया positive negative के और साथ ही AC input के wire जो है वो हमारी यह है तो इस तरीके से हमने इस dropper driver को complete कर लिया है इसी तरीके से आपको dropper driver जो है complete करना है और इस dropper driver का circuit diagram जो है वो अपने दूसरे चैनल पे मैं वीडियो उसका upload कर दे रहा हूं जिसको आप देखके इस dropper driver को बड़ी आसानी से बना पाएंगे तो उमीद करता हूँगी आपको किस वीडियो में मेरे द्वारा अच्छी जानकारी मिली होगी और आज के वीडियो में इतना ही thanks for watching have a nice day